मरवटिया निवासी गर्भवती महिला के साथ की गई मारपीट, महिला की तहरीर पर पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए मेडिकल परीक्षण के लिए भेजा इकौना अस्पताल। नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के मरवटिया निवासी रफीकुल निसा पत्नी अफजाली के साथ मारपीट की गई। गर्भवती महिला ने बताया कि उसके पेट में गंभीर चोटें आई हैं। ऐसे में उसे पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए मेडिकल परीक्षण के लिए इकौना अस्पताल भेजा, जहां पर महिला का डॉक्टरों ने मेडिकल परीक्षण कर पुलिस को अवगत कराया। इकौना इलाके के धर्मपुर पुल के पास हुए सड़क हादसे में बस और बाइक को पुलिस ने लिया कब्जे में, कार्रवाई की शुरू। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के धर्मपुर पुल के पास बाइक सवार को बस ने टक्कर मार दी थी, जिससे बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई थी। ऐसे में सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम भेज दिया था। वहीं बस और बाइक को कब्जे में लेकर इकौना थाने पहुंचा दिया गया है। इकौना इलाके के थाने के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां पर बस और बाइक को थाने पर पहुंचाया गया है तथा पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। इकौना इलाके का ये पूरा मामला, जहां पर बस और बाइक की टक्कर में बाइक सवार युवक की मौत हो गई थी, जिसके बाद पुलिस ने बस और बाइक को कब्जे में ले लिया है। बस और बाइक दोनों क्षतिग्रस्त हुई है। इकौना थाना इलाके का मामला। इकौना इलाके में सात नए कोरोना केस आए सामने, अलग अलग स्थानों पर हेल्थ टीम भेजकर सभी को कराया गया होम आइसोलेट। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के अलग अलग गांवों में महिलाओं समेत सात नए कोरोना के केस मिले, जिसकी पुष्टि करते हुए सीएचसी अधीक्षक डॉक्टर आशीष कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि आज इकौना इलाके के अलग अलग गांवों में सात कोरोना के नए केस मिले हैं, जहां पर स्वास्थ्य कर्मियों को भेजकर क्लोज कांटेक्ट कराया गया, साथ ही सभी को होम आइसोलेट कराया गया। इकौना इलाके के अलग अलग गांवों का मामला, जहां पर सात नए कोरोना के केस सामने आए और सभी को स्वास्थ्य विभाग की टीम भेजकर होम आइसोलेट कराया गया। परसौरा के पास तेज रफ्तार बाइक ने तेरह वर्षीय बच्ची को मारी टक्कर, बच्ची हुई घायल, एम्बुलेंस ने घायल बच्ची को पहुंचाया इकौना अस्पताल। थाना क्षेत्र इकौना इलाके के परसौरा माफी में घर के बाहर तेरह वर्षीय खुशी को बाइक सवार ने टक्कर मार दी, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हुई। सूचना पर पहुंची 108 ने खुशी को लाकर इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद उसे जिला अस्पताल बहराइच रेफर कर दिया। श्रावस्ती विधायक रामफेरन पांडे ने Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल पर बताया कि वो भाजपा के देश साथी हैं, भक्त हैं, सेवक हैं और उन्होंने भाजपा को अपनी माता माना है। वो कभी भी भाजपा का दामन नहीं छोड़ेंगे।
श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके से भाजपा विधायक रामफेरन पांडे, जिन्होंने आज मीडिया के सामने आकर बताया कि
अफवाह फैलाने में इसमें एक षड्यंत्रकारी लोगों के विरोधियों की ये चाल है। मैंने न इस्तीफा दिया है, न मैं लखनऊ गया हूँ, मैं तो अपने क्षेत्र में था, कल भी था, परसों भी था। आप लोग सारा लाइव चलाते हैं, जानते हैं। मैं जब गया नहीं तो इस्तीफा किस बात का। और रही बात ये, भाजपा मेरी जननी है, माँ कभी अपने बेटे से नहीं अलग हो सकता है। तो इस प्रकार से भाजपा मेरी माँ है, मैं भाजपा से नहीं अलग हो सकता हूँ। ना मैंने भाजपा कभी छोड़ा है, न छोड़ा था और न छोड़ूंगा। मेरे रग रग में भाजपा है। और जो लोग कर रहे हैं उनके खिलाफ मैंने प्रशासन से और अपने शीर्ष नेतृत्व से कार्रवाई की मांग किया। निश्चित रूप से एक दो दिन में उन लोगों के जो षड्यंत्र रच करके और इस तरीके का घिनौना कार्य किए हैं और उनका पर्दाफाश होगा और लोग निश्चित रूप से जेल के सलाखों में जाएंगे। आज भारतीय जनता पार्टी के विधायक रामफेरन पांडे के बढ़ते हुए ग्राफ को देख करके और विरोधी जितने हैं बौखला गए हैं, उनके पेट में खुजली हो गई है। अगर कुछ नहीं मिल रहा है तो अब कोई शगुफा छोड़ करके बदनाम करने की साजिश से की गई है। मैं तो 1978 का स्वयंसेवक हूँ, तब से मैं आरएसएस का आदमी हूँ। मैं चौरासी से भाजपा, जब से पढ़ाई छोड़ा मैं आया हूँ, तब से भाजपा में ही था, रहूँगा और हूँ। और हमको दो बार भाजपा ने चुनाव लड़ाया, तीन बार हमारी धर्मपत्नी ब्लॉक प्रमुख हुई, अभी ब्लॉक प्रमुख हैं, तीन बार मैं जिला अध्यक्ष था। तो मेरे जाने का कोई मतलब नहीं, सत्तावन साल की उम्र हो गई। तो अब भाजपा में पूरा जिंदगी मैंने काशी में गुजारा, अब मरने के वक्त मगहर में जाने का कोई प्रश्न नहीं उठता है। अब मूल मंत्र यह है कि जब मैंने एक लाइन में कह दिया कि भाजपा मेरी माँ है, जननी है, कोई बेटा अपनी माँ से अलग नहीं हो सकता है। बस यही मेरा कथन है। नमस्कार।
सामाजिक समरसता भोज के लिए विधानसभा 290 के अलग अलग स्थानों पर पहुंचे विधायक रामफेरन पांडे कई रहे मौजूद। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के शक्ति केंद्र टड़वा महंत, नत्थापुरवा, इटवरिया, भोजपुर, मदारा सहित संगठन परिवार के साथी व कार्यकर्ता बंधुओं के साथ उन्होंने सामाजिक समरसता भोज में पहुंचकर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इकौना इलाके के टड़वा महंत, नत्थापुरवा, सीताद्वार, इटवरिया, भोजपुर, मदारा आदि गांवों की ये तस्वीरें जहां पर पहुंचकर विधायक ने सामाजिक समरसता भोज में अपनी सहभागिता निभाई। वहीं इकौना इलाके के ग्राम पंचायत बिसुनापुर में ग्राम पंचायत सचिवालय विस्तार का उद्घाटन प्रधान मुश्ताक खान के बड़े भाई ने फीता काट कर किया। इस मौके पर इंद्रमणि पांडे सचिव ने बताया कि आप लोगों को कोई भी समस्या हो तो सचिवालय में आकर समस्या बताएं, आप लोगों की समस्या का समाधान किया जाएगा। इस मौके पर सचिव इंद्रमणि पांडे, सफाई कर्मचारी हरिशंकर, कोटेदार महादेव प्रसाद, प्रधान प्रतिनिधि हारून खान, प्रधान पूरे मनसाराम, रामकिशोर राजभर, दिनेश कुमार मिश्रा, अन्नू तिवारी, रंगू यादव, सूर्या पंडित सहित ग्राम पंचायत के ग्रामीण मौजूद है, जिनकी मौजूदगी में यहां पर सचिवालय विस्तार का उद्घाटन किया गया। इकौना इलाके के बिशनापुर का यह पूरा मामला, जहां पर आज इस कार्यक्रम का फीता काटकर उद्घाटन हुआ और लोगों को संबोधित करते हुए ग्राम पंचायत के सचिव ने बताया कि किसी भी प्रकार की समस्या होने पर वो सचिवालय में आएं और अपनी समस्या से अवगत कराएं, जिससे उनकी समस्या का निराकरण किया जा सके। इस दौरान भारी तादाद में ग्रामीण भी मौजूद है, जिनकी मौजूदगी में सचिवालय विस्तार का उद्घाटन किया गया। इकौना इलाके के ग्राम पंचायत बिशनापुर का मामला, जहां पर इस कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस दौरान क्या कुछ कहा गया, सुनिए।
अब ये हम लोग तो बीच बीच में मान लीजिए हमारे पास आठ दस गाँव हैं, हम बीच में कहीं हफ्ते में दस दिन में एक बार आएंगे, लेकिन पर डे आपको मिलेंगे। जो भी समस्या होगी रखेंगे, फिर हमारे सामने रखेंगे, उसको निराकरण करेंगे। इसलिए आप लोग जो भी समस्या है, जो सदस्य सदस्य हैं गांव पंचायत के, अपनी अपनी जो कार्ययोजना है वो लिख के दे दें, हम लोग उसको शामिल करा के कार्यक्रम फीड करवा लेंगे।